हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि आपको पता है कि हम November महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं। बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो कवर हो चुके हैं, लेकिन कुछ टॉपिक जो है वो पेंडिंग है, जिसमें आज का एक टॉपिक है Books and Authors। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही कम क्वेश्चंस हैं इस महीने में, लाइक टोटल छः क्वेश्चंस हैं बुक्स एंड ऑथर्स में, लेकिन इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, तो इसलिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना है और ध्यान से सुनना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं November महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर, जिसमें आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है बुक्स एंड ऑथर्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स जो है वो कवर करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही छोटी है, सिर्फ छह क्वेश्चन जो है वो हम कवर करेंगे, क्योंकि November महीने में छह बुक्स जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंटली रिलीज की गई हैं। जिसमें पहला क्वेश्चन है who authored the bilingual book. Bilingual book है, दो लैंग्वेज में लिखी हुई है, एक फ्रेंच और इंग्लिश में। फ्रेंच में नाम है दे ला न्यूक्लियराइजेशन दे ला एशिया, और अगर इंग्लिश में देखोगे तो न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया है। तो आप न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया से इसको याद रख सकते हैं, नाम आपको बिल्कुल याद रहेगा। और ये बुक लिखी है रेने नवा ने। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो एक फ्रेंच ऑथर हैं रेने नवा, जिन्होंने इस बाइलिंगुअल बुक को लिखा है, जिसका इंग्लिश में नाम है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया। ये बुक जो है वो न्यूक्लियर इमरजेंसी के बारे में डिस्कस करती है और किस तरह से पाकिस्तान और चाइना आपस में जुड़ते जा रहे हैं और ये एक पूरे वर्ल्ड के लिए खतरा बनता जा रहा है। और साथ ही साथ इस बुक के अंदर जो है उन्होंने बताया है कि किस तरह से हम न्यूक्लियराइजेशन को कम कर सकते हैं और किस तरह से एशिया की अलग अलग कंट्रीज़ में न्यूक्लियराइजेशन के ऊपर ज़्यादा फोकस हो रहा है, जबकि वो कम होना चाहिए। तो रेने नवा पहले भी दो बुक्स जो हैं वो एशिया के ऊपर लिख चुके हैं, जिसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि पाकिस्तान के ऊपर लिखी हुई है। तो उस बुक के अंदर बताया गया है कि किस तरह से पाकिस्तान जो है वो खतरा पैदा कर रहा है वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए या यूरेशिया के लिए, या उन कंट्रीज़ के लिए जो यूरेशियन के अंदर हैं या यूरेशिया के अंदर हैं या यूरोप के अंदर हैं, उनके लिए पाकिस्तान किस तरह से खतरा बनता जा रहा है। तो किस तरह से पाकिस्तान को रोका जा सकता है, ये सारी चीज़ें इस बुक के अंदर बताई हुई हैं। तो याद रखना है न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया जो है वो रेने नवा ने लिखी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसने बुक लिखी है engineered in India from dreams to billionaire dollar Cyient. तो एक कंपनी है साइंट, तो उसके आप कह सकते हो कि आगे बढ़ाने वाले एक पर्सन जिन्होंने इस बुक को लिखा है, और इस बुक को स्पेशली जो लिखा गया है वो लिखा गया है बीवीआर मोहन रेड्डी के द्वारा। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। एक इंडियन एंटरप्रेन्योर है, एक बहुत बड़े बिजनेसमैन है, इवन फाउंडर एंड चेयरमैन है इस कंपनी के जिसका नाम है साइंट। इन्होंने बुक लिखी है engineered in India from dreams to billion dollar Cyient, और इसको पेंगुइन बिजनेस ने पब्लिश किया है। और इसमें उनकी जर्नी बताई हुई है कि किस तरह से उन्होंने इस कंपनी साइंट को बनाया है और किस तरह से उन्होंने इंजीनियरिंग सर्विसेज को आउटसोर्स किया, बाहर से कई बंदे हायर किए, और किस तरह से इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू उन्होंने इस कंपनी का निर्माण किया। तो dreams to billion dollar Cyient. अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
उस यूनियन मिनिस्टर का नाम बताना है जिसने रिसेंटली एक बुकलेट का उद्घाटन किया है और उस बुकलेट का बेसिकली फोकस क्या है, agenda for members of Panchayati Raj. जो भी पंचायती राज के मेंबर्स हैं उनके लिए काम बताया गया है ताकि रूरल डेवलपमेंट जो है वो किस तरह से की जा सकती है। उनको बताया है कि ये जो चीज़ें अगर करते हैं तो उससे रूरल डेवलपमेंट जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से की जा सकती है। आपको पता है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1992 में जो है वो उसको स्पेशली ऐड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, जिससे तीन लेवल का पंचायती राज सिस्टम जो है वो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड कर दिया। और ये बुक किसने जो है वो रिलीज़ की होगी तो आप आइडिया लगा सकते हैं, जो यूनियन मिनिस्टर हमारे रूरल डेवलपमेंट के हैं और पंचायती राज के हैं गिरिराज सिंह जी। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा, एक होगा। तो उन्होंने इस बुक का उद्घाटन किया है, कृषि भवन में इस बुक को जो है वो उसका विमोचन किया गया, इसको लॉन्च किया गया और धीरे धीरे करके इसको कई रीजनल लैंग्वेजेस में भी जो है वो ट्रांसलेट करके रिलीज किया जाएगा। और इस बुकलेट की मदद से जो है वो जितनी भी रूरल डेवलपमेंट की या पंचायती राज की स्कीम्स चल रही हैं वो सारी इसमें बताई हुई हैं और इसमें बताया गया है कि लोगों के लिए वो स्कीम्स किस तरह से लाभदायक हो सकती हैं और किस तरह से उन स्कीम्स को यूज़ करके जो है वो पंचायती राज के जो मेंबर्स हैं वो लोगों तक फ़ायदा जो है वो पहुंचा सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, किसने बुक को लिखा है E K Janaki Ammal life and scientific contribution. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ई के जानकी अम्माल जो है वो कौन है। ई के जानकी अम्माल जो है वो उनका साइंटिफिक कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा रहा है, क्योंकि वो इंडिया की इंडिया की फर्स्ट वुमेन है जो बॉटनिस्ट है, जो क्या है, बॉटनिस्ट हैं। और ये बुक स्पेशली पब्लिश की है Enview Enview research and development organisation की तरफ से, क्योंकि एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था, ये वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी है ई के जानकी अम्माल की। तो उनकी जितनी भी अचीवमेंट्स हैं या उनकी लाइफ के बारे में यहाँ पे बताया गया है, जो कि इंडिया की पहली वुमेन बॉटनिस्ट हैं। और इस बुक को लिखा है एक retired school teacher Nirmala James की तरफ से। तो आंसर क्या होगा इसका, तीन होगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फर्स्ट एडिशन जो है वो विजिलेंस मैगजीन का रिलीज किया गया है और ये रिलीज किया है national mineral development corporation limited का जो विजिलेंस डिपार्टमेंट है उन्होंने रिलीज किया है। आपने इस विजिलेंस मैगजीन का नाम बताना है। इस विजिलेंस मैगजीन का नाम है सुबोध। तो आंसर क्या होगा इसका, चार होगा। तो बहुत ही सिंपल है, इसको हेड ऑफिस हैदराबाद में जो है वो रिलीज किया गया है नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की तरफ से। और साथ ही साथ आपने याद रखना है कि इसका मेन मकसद यही है इस मैगजीन का, सुबोध का, कि एक तो ऑनेस्टी के ऊपर हमने फोकस करना है, इसको आगे बढ़ाना है, और ट्रांसपेरेंसी। और अगर ट्रांसपेरेंसी रहेगी, अगर पारदर्शिता रहेगी, तो सारे के सारे बंदों में ऑनेस्टी अपने आप ही आ सकती है और उनको ये भी पता लगता रहता है कि कहाँ पे कितना जो पैसा है वो खर्च हो रहा है, कितना पैसा आ रहा है, कितना किसके पास है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से क्लियर हो जाती हैं। तो नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर है जिन्होंने इस बुक को रिलीज किया, उनका नाम है सुमित देव।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस यूनियन मिनिस्टर का नाम बताना है जिसने रिसेंटली एक बुक रिलीज की है, India the mother of democracy. बहुत इंपॉर्टेंट बुक है the mother of democracy India, और ये प्रिपेयर की गई है Indian Council of Historical Research की तरफ से, Indian Council of Historical Research. और ये बुक स्पेशली रिलीज की है धर्मेंद्र प्रधान जी ने, जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं एजुकेशन के। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? तीन होगा। तो Dharmendra Pradhan minister of education भी हैं और साथ में स्किल डेवलपमेंट भी हैं, तो उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है। और साथ में आप कह सकते हो कि जो प्रेसिडेंट हैं इस, या चेयरपर्सन आप कह सकते हो Indian Council of Historical Research के प्रोफेसर रघुवेंद्र तनवर, रघुवेंद्र तनवर, उन्होंने भी इस बुक को लिखने में बहुत बड़ा योगदान जो है वो दिया है। लेकिन हम यहाँ पे एक बंदे का नाम नहीं ले सकते क्योंकि ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन है Indian Council of Historical Research. तो इसमें बताया गया है कि किस तरह इंडिया जो है वो सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और कौन-कौन से फीचर्स जो हैं वो इंडिया में आजकल चल रहे हैं, जिसके अकॉर्डिंग इंडिया आज भी एक बहुत बड़ी डेमोक्रेसी की एक एग्जाम्पल पूरे वर्ल्ड के लिए है। तो ये बुक स्पेशली रिलीज की है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है और टेलीग्राम चैनल है। हर ऑफिशियल चीज़ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो आप उसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। Thank you guys, take care and bye bye.